In this question the efficiency of a thermodynamic cycle 1-2-3-1 is 20% and for another thermodynamic cycle 1-3-4-1, 1-3-4-1 is equal to 10%. Determine the efficiency of the thermodynamic cycle 1-2-3-4-1. The gas is assumed to be ideal. तो इसमें पहले दो इंडिविजुअल साइक्लिक प्रोसेस दिए गए और उसके बाद में एक तरीके से कॉम्बिनेशन टाइप का है और उसके लिए हमें efficiency कैलकुलेट करनी है। तो एक एक करके यहाँ पे इनको देखते हैं पहले। तो पहले यहाँ पर जो ये साइकिल दिया गया है वन से लेके टू, फिर उसके बाद में टू से लेके three and then three to one, ठीक है, ये जो साइकिल यहाँ पे दिया गया है। तो किसी भी साइकिल की जो efficiency है वो efficiency पहले डिसाइड कैसे होती है उसको देखते हैं। तो efficiency डिसाइड होती है इससे कि उस साइकिल में जो गैस है उसने कितना वर्क किया है, वर्क डिवाइडेड बाय या वर्क हमने कितना ऑब्टेन किया है डिवाइडेड बाय कितनी हीट दी गई है, हीट गिवन। और इसमें साइन वाइज अगर हम बात करें तो सिर्फ पॉजिटिव हीट की बात की जाती है, यानी कि जब हीट पॉजिटिव होती है तो हम बोलते हैं हीट गिवन है, जब हीट नेगेटिव होती है किसी प्रोसेस में तो हम बोलते हैं कि हीट लॉस्ट है। तो सिस्टम को कितनी हीट दी गई है और उससे उसने कितना वर्क किया है, that is the efficiency of that system. अब यहाँ पे अगर एक साइक्लिक प्रोसेस है तो साइक्लिक प्रोसेस के लिए हमें पता है कि डेल्टा यू यहाँ पे जीरो हो जाता है और from first law of thermodynamics जो हीट है यहाँ पे, heat involve in that process is equal to delta U plus W. तो उस पूरे प्रोसेस में जो डब्लू होगा वही एक तरीके से क्यू के बराबर यहाँ पर हो जाएगा, एक पर्टिकुलर प्रोसेस की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे। और अगर साइक्लिक प्रोसेस है तो उसके लिए जो डेल्टा यू है वो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, लेकिन ये जो हीट है वो हीट यहाँ पे ओवरऑल हीट होगी यहाँ पे पूरे प्रोसेस के लिए। तो इसको मैं आगे ऐसे लिख सकता हूँ कि पूरे प्रोसेस के लिए जो ओवरऑल हीट है, ठीक है, Q net divided by Q given. Q net को आप यहाँ पर लिख सकते हो कि एक तरीके से कॉम्बिनेशन होगा, कितना दिया गया है कितना चला गया सिस्टम से। तो क्यू गिवन यानी positive heats minus Q lost. मैं क्यू लॉस्ट का मैग्नीट्यूड लिख रहा हूँ, अगर आप उसको साइन के साथ रखते हो तो फिर यहाँ पर आप एक मॉड लगा लो। तो जस्ट मैं यहाँ पर इसको मैग्नीट्यूड के फॉर्म में रख रहा हूँ कि सपोज फाइव जूल आया, थ्री जूल निकल गया, तो फाइव माइनस थ्री टू हो गया, फिर ये डिवाइड बाई क्यू गिवन। और इसको अगर मैं और थोड़ा फॉर्मूला यहाँ पे लिख दूँ तो it can be written as one minus Q lost. Q lost का मैग्नीट्यूड है यहाँ पर ये, अगर ज़्यादा कन्फ्यूजन आपको होता है तो आप यहाँ पे मॉड का साइन भी लगा सकते हो, डिवाइड बाई क्यू गिवन, ठीक है। तो this is formula for the calculation of efficiency of a cycle. और डिफरेंट डिफरेंट साइकिल के हिसाब से यहाँ पर इस फॉर्मूले को अप्लाई करके we can apply, we can find the efficiency of that cycle. तो सबसे पहले मैं इसमें आता हूँ, वन टू थ्री वन में आता हूँ।
तो ये जो साइक्लिक प्रोसेस है 1 2 3 1, तो इसको अगर हम स्टडी करें यहाँ पे, तो इसमें यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर आप 1 से 2 देखो तो 1 से 2 में वॉल्यूम इंक्रीज़ कर रहा है। अगर वॉल्यूम इंक्रीज़ कर रहा है इसका मतलब वर्क डन पॉजिटिव होगा। फिर उसके बाद में 2 से 3 अगेन यहाँ पर, और यहाँ पे हीट के बारे में भी देखते चलते हैं हीट का क्या हो रहा है। तो 1 से 2, 1 से 2 में यहाँ पर अगर मैं इस फॉर्मूले को अप्लाई करता हूँ तो मुझे यहाँ पर दिखता है साफ साफ इसके अंदर कि P भी इंक्रीज़ हो रहा है और V भी इंक्रीज़ हो रहा है, प्रेशर वॉल्यूम दोनों इंक्रीज़ हो रहे हैं। अगर प्रेशर वॉल्यूम दोनों इंक्रीज़ हो रहे हैं इस पूरे प्रोसेस में तो इसका मतलब है कि टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है, क्योंकि P इंटू we का जो प्रोडक्ट होता है वो टेम्परेचर को रिप्रेजेंट करता है from P V is equal to N R T. तो P का भी इंक्रीज़ होना और V का भी इंक्रीज़ होना हमें ये बताता है कि डेफिनेटली T भी इंक्रीज़ हो रहा होगा। तो T इंक्रीज़ हो रहा है यहाँ पे, और T इंक्रीज़ हो रहा है 1 से 2 में, तो इसका मतलब यहाँ पर यह है कि इंटरनल एनर्जी इंक्रीज़ हो रही होगी। इंटरनल एनर्जी एक तरीके से क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। तो इंटरनल एनर्जी में जो चेंज है वो पॉजिटिव हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि इंटरनल एनर्जी डेल्टा यू होता है N C V delta T. तो अगर डेल्टा टी पॉजिटिव होगा तो डेल्टा यू भी पॉजिटिव हो जाएगा। तो 1 से 2 में आप ये देखोगे कि वर्क डन भी पॉजिटिव है और उसके साथ साथ डेल्टा यू पॉजिटिव है। तो जो 1 से 2 का प्रोसेस है उस पूरे प्रोसेस में क्यू पॉजिटिव है। फिर उसके बाद में 2 से 3 का भी ऐसा है, 2 से 3 में आप देखोगे कि प्रेशर भी इंक्रीज़ हो रहा है, वॉल्यूम भी इंक्रीज़ हो रहा है यहाँ पे, तो प्रेशर वॉल्यूम दोनों इंक्रीज़ हो रहे हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर यह है कि इसमें भी टेम्परेचर बढ़ेगा, और टेम्परेचर अगर बढ़ता है यहाँ पर इसमें तो in that case also temperature बढ़ता है, वर्क डन भी पॉजिटिव होगा यहाँ पर, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ रहा है यहाँ पर इसमें। तो अगेन आप देखोगे पूरे 1 से लेकर के 3 के पूरे प्रोसेस में हीट गिवन जो होगी, यानी हीट जो होगी पॉजिटिव होगी। 3 से 1 में उल्टा हो जाएगा, प्रेशर वॉल्यूम दोनों डिक्रीज़ हो रहे हैं यहाँ पे, प्रेशर वॉल्यूम दोनों डिक्रीज़ हो रहे हैं, तो डेल्टा यू भी नेगेटिव हो जाएगा, इंटरनल एनर्जी डिक्रीज़ हो जाएगी, टेम्परेचर डिक्रीज़ होगा, और 3 से 1 में वर्क डन भी नेगेटिव हो जाएगा। तो दोनों नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, तो ओवरऑल क्यू भी नेगेटिव। तो मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से डिवाइड करके चलता हूँ कि 1 से 2 और 2 से 3, ये जो पूरा प्रोसेस है 1 से लेकर 3 तक का, इसमें हीट एक तरीके से हीट गिवन है, पॉजिटिव हीट है यहाँ पर, और कितनी हीट गिवन है उसको क्यू वन अज्यूम कर लेता हूँ यहाँ पे। तो 1 2 3 जो हीट सिस्टम को मिली है वो सिस्टम को हीट मिली है क्यू वन के बराबर, और उसके बाद में 3 से 1 में हीट का यहाँ पे लॉस हो रहा है, हीट इज़ लॉस्ट। तो हीट का यहाँ पे लॉस्ट हो रहा है, और कितनी हीट लॉस हो रही है उसको मैं क्यू टू से रिप्रेजेंट कर देता हूँ, जस्ट मैग्नीट्यूड्स लिख रहा हूँ मैं इनके यहाँ पे। तो पूरा कच्चा चिट्ठा यहाँ पर आ गया मेरे पास में 1 से 2 3 1 का पूरा यहाँ पर। फिर इसके बाद में मैं बाकी के लिए जो 1 3 4 1 वाला है उसके लिए भी इसी तरीके का एनालिसिस कर लेता हूँ। तो 1 3 4 1, तो ये एनालिसिस 4 1 3 4 1, 1 3 4 1 का ये जो पूरा प्रोसेस है उस पूरे प्रोसेस को मैं एक डिफरेंट कलर का यूज़ करते हुए यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ।
तो वन से थ्री, थ्री से फोर एंड देन फोर से वन, ठीक है। तो दिस इज़ वन थ्री फोर वन वाला प्रोसेस। अब इस पूरे प्रोसेस में भी देखते चलते हैं कि कहाँ पे हीट मिल रही है, कहाँ से हीट रिजेक्ट हो रही है, बाहर जा रही है सिस्टम से। तो पहले वन से थ्री पे आते हैं। तो वन से थ्री हमने अभी जस्ट उसका उल्टा देखा है कि थ्री से वन में ऐसा हो रहा था, तो वन से थ्री में उसका जस्ट उल्टा होगा, यानी यहाँ से यहाँ जाएंगे तो टेम्परेचर बढ़ेगा, वर्क डन भी पॉजिटिव होगा, तो दोनों चीज़ें पॉजिटिव हैं तो क्यू पॉजिटिव हो जाएगा यहाँ पे। तो वन से थ्री में क्यू पॉजिटिव है इसके अंदर, और उतना ही होगा जितना हमने यहाँ पर लिख रखा है इसमें, ठीक है, मैग्नीट्यूड वाइज। तो हीट गेन अब की बार, लेकिन ये हीट गेन इज क्यू टू। आप थ्री से फोर में आओ, प्रेशर वॉल्यूम दोनों डिक्रीज हो रहे हैं, फोर से वन में आओ, प्रेशर वॉल्यूम दोनों डिक्रीज हो रहे हैं। तो थ्री से पूरे वन तक यहाँ पर क्या चलेगा इसमें, यानी कि थ्री फोर वन इस पूरे में यहाँ पर हीट लॉस्ट हो जाएगी। तो हीट लॉस्ट इसको मैं क्यू थ्री से रिप्रेजेंट करूँ, I am representing it with Q three. अब इसके बाद में जो ओवरऑल प्रोसेस है उसके लिए भी ज़रा हीट का एक बार ले लेते हैं यहाँ पर स्टॉक। तो ओवरऑल जो प्रोसेस है वो वन टू थ्री फोर वन है, तो बीच का नहीं ले रहे हैं इसमें, ठीक है। तो ये बाहर बाहर चल रहा है पूरा प्रोसेस। तो इसमें जैसे अभी हमने डिस्कस कर लिया कि वन से लेके थ्री हीट एक तरीके से मिलती है सिस्टम को, हीट टेकन है एक तरीके से, तो हीट टेकन और heat given to the system is, और वही रहेगा जो हमने पहले कैलकुलेट कर रखा है क्यू वन। थ्री से लेकर के वन में अगेन वही बात हो जाएगी, थ्री से वन में वापस से हीट लॉस्ट, और हीट लॉस्ट कितना होगा जितना हमने यहाँ पे लिख रखा है। तो इस प्रोसेस में इसके ये जो पार्ट है वन से लेकर थ्री, इसमें heat given to the system है और वो हो जाएगा क्यू वन जो हमने ऑलरेडी यहाँ पर देख रखा है। फिर उसके बाद में थ्री फोर वन, इसमें यहाँ पर क्या हो जाएगा, heat lost from the system हो जाएगा और उसका आंसर भी क्यू थ्री हो जाएगा। अब सभी की efficiency को मैं यहाँ पर लिखता हूँ और आपस में कुछ रिलेशन निकालने की कोशिश करते हैं इन एफिशिएंसीज में, जिससे कि हम जो रिक्वायर्ड efficiency उसको कैलकुलेट कर पाएँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर इसके लिए लिखता हूँ, इसको मैं प्रोसेस नंबर वन बोल देता हूँ, प्रोसेस नंबर टू बोल देता हूँ, इसको प्रोसेस नंबर थ्री बोल दे, देते हैं इसमें। तो सपोज मैं ईटा वन डिफाइन करता हूँ, तो eta one is one minus, तो जैसे मैंने अभी लिखा यहाँ पे मैग्नीट्यूड के टर्म में आप ऐसा लिख सकते हो इसको, तो Q two by Q one हो जाएगा, this is Q two by Q one. और इस प्रोसेस की जो efficiency है वो दी गई यहाँ पे, you can see it is twenty percent, twenty percent का मतलब हो जाएगा वन बाई फाइव, तो इट इज़ वन बाई फाइव। आप यहाँ से Q two by Q one की वैल्यू निकाल सकते हो, Q two by Q one will be four by five, तो ये Q two by Q one की वैल्यू आ जाएगी इसमें। In the similar manner you can find eta two, तो ईटा टू यहाँ पर वन माइनस, तो ऊपर लॉस्ट, तो लॉस्ट इज क्यू थ्री और नीचे गेन इज क्यू टू, और यहाँ पे टेन परसेंट है तो वन बाई टेन हो जाएगा। You can find Q three by Q two and this Q three by Q two will be one minus one by ten and that is nine by ten. You to find eta three, eta three is one minus lost is Q three and gain is Q two.
Sorry, lost is Q three and gained is Q one, Q three by Q one. तो Q three by Q one हमें चाहिए होगा। तो आप ये जो देख रहे हो दो यहाँ पर वैल्यूज़, तो इससे इनको आप डिवाइड सॉरी मल्टीप्लाई कर सकते हो। मल्टीप्लाई करके Q two will be cancelled, तो Q three by Q one ये जो वैल्यू है इनको मल्टीप्लाई करके आ रही है, तो it is thirty six by fifty. तो one minus thirty six by fifty that is fourteen by fifty, और परसेंटेज में अगर कन्वर्ट करते हैं तो इट इज़ ट्वेंटी एट परसेंट। तो ये इसका फाइनल आंसर हो जाएगा, twenty eight percent is the efficiency of this overall cycle.